ले जनाब स्टार्ट करते हैं स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को, और इससे पहले जो आपको लेक्चर सुनना है वो है how to choose a right statistical method, जो मैंने इन पिछले लेक्चर्स के अंदर आपको बता दिया हुआ है। अगर आपको नहीं उसका पता तो don't worry, आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके इस लेक्चर को देख सकेंगे। अब हम चलते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, वहाँ पे बारी बारी सारे के सारे स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को करके देखते हैं। This lecture is very important. अगर आप कभी भी statistics में कामयाब नहीं हुए और आपको समझ नहीं आई तो now you can actually understand कि क्या चलने वाला है। मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ और यहाँ पे आ, मैं एक नई नोटबुक बनाता हूँ जिसको मैं नाम देता हूँ zero three underscore statistical underscore tests dot I P Y N B. यहाँ पे ये वाली मैंने नोटबुक बना ली है। अब मैं अपना कीबोर्ड पास करता हूँ और राइट पैड थोड़ा सा दूर करता हूँ। अब हम प्रोग्रामिंग की तरफ मूव करने वाले हैं। सो, आहिस्ता आहिस्ता हम अब देखेंगे कि किस तरीके से हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो टेस्ट हैं वो परफॉर्म होते हैं। राइट जी, होपफुली आप भी रेडी हैं, और अगर नहीं रेडी तो मैं आपको रेडी कर लूँगा, don't worry about that. Okay, so सबसे पहला जो हमारा टेस्ट है वो है जनाब chi-Square Test. तो मैं यहाँ पे पहले इसकी डेफिनेशन दे देता हूँ। Statistical statistical analysis number one is chi square test, ठीक है, chi-Square Test. अब chi-Square Test के लिए आपको पता है हम कर्नल साहब सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे, और हमने जो लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है पहले वो मैं आपको बता देता हूँ। मैं एक्सक्लेमेशन मार्क्स यहाँ पे लगाता हूँ, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा के पिप इंस्टॉल साइपाई। ये एक लाइब्रेरी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने करनी है। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है, मैं दोबारा से इसको इस वजह से रन कर रहा हूँ जस्ट टू सी कि मेरे पास ये इंस्टॉल है कि नहीं। ये वाली है जी, पांडास करके देख लें जो मेरे पास ऑलरेडी है, नमपाई कर लें जो आपके पास नहीं है तो इसको कर लें, and then there are other libraries जो मैंने स्टार्ट में बताई थी। सो, सबसे पहली चीज़, जब भी आप स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को परफॉर्म करते हैं you need to be very careful about many things. Let's see कि पहला जो हमारा टेस्ट है वो किस तरीके से हम परफॉर्म करेंगे। तो हमारा मेन मकसद है सबसे पहला कि टाइटैनिक के डेटा को डाउनलोड करें, क्योंकि टाइटैनिक के डेटा पे मैं टेस्ट करूंगा, फिर हम आहिस्ता आहिस्ता डिफरेंट डेटा सेट्स पे जाएंगे। सो, उससे भी पहले इंपोर्ट लाइब्रेरीज मैं करता हूँ। लाइब्रेरीज के अंदर सबसे पहले करता हूँ जी import pandas as P D, import numpy as N P. और जिनको Python की कोडिंग का नहीं पता वो बेसिक लेक्चर जो है हमारे यूट्यूब के चैनल के ऊपर पड़े हुए हैं, प्लीज़ आप उसको देख लें एक दफ़ा। And then import seaborn as S N S, और यहाँ पे हम करेंगे फ्रॉम साइपाई, बल्कि इसको मैं बाद में करता हूँ, नहीं यहीं पे कर लेते हैं, फ्रॉम साइपाई डॉट स्टैट्स, बल्कि नहीं, फ्रॉम साइपाई इंपोर्ट स्टैट्स कर लेते हैं एक ही दफ़ा, ठीक है। सो ये हमारे चार लाइब्रेरीज हैं, हमने इनको इंपोर्ट कर लिया। मैं यहाँ पे इनको रन करता हूँ तो ये कंट्रोल एंटर के साथ मेरे पास रन हो गई। अब हम करेंगे लोड द डेटा। डेटा को लोड करने के लिए हम करते हैं जनाब D F is equal to S N S dot load data set, क्योंकि हमने ऑनलाइन लेके आना है और टाइटैनिक का डेटा लेके आना है, तो यहाँ पे टाइटैनिक का डेटा हम ले आते हैं, ठीक है। टाइटैनिक का डेटा लिया, टाइटैनिक के डेटा को हम देख भी लेते हैं कि टाइटैनिक का डेटा कैसा दिखता है। ये है जनाब टाइटैनिक का डेटा, ये टाइटैनिक का डेटा है और टाइटैनिक के डेटा के ऊपर आपको पता है कि ये सारे के सारे हमारे पास कॉलम्स मौजूद हैं। सबसे पहला टेस्ट हमने करना है कॉलम्स की बेस पे, हमने चेक करना है chi-Square Test से। Chi-Square Test क्या करता है, ये बेसिकली हमें बताता है कि कैटेगोरिकल वेरिएबल्स में कोई फ़र्क है कि नहीं। सिर्फ और सिर्फ कैटेगोरिकल वेरिएबल्स का आपस में फ़र्क बताएगा using contingency table. Categorical variable का, कैटेगोरिकल वेरिएबल्स का, सिर्फ कैटेगोरिकल वेरिएबल्स का। इस वजह से ना तो हमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन देखने की ज़रूरत है, ना तो डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन देखने की ज़रूरत है। समझ आई बात की? सो लेट्स सी हम क्या करने वाले हैं। यहाँ पे दो कैटेगोरिकल वेरिएबल्स का हम डेटा देखेंगे। वो कौन-कौन से कैटेगोरिकल वेरिएबल है, पहले सबसे हम देखते हैं कि हमारे पास ये कॉलम है, एक है सर्वाइव्ड का, ये ऑब्वियसली 0 एंड 1 है इसकी बेस, और दूसरा हमारे पास यहाँ पे सेक्स यानी कि मेल और फीमेल देख लेते हैं। तो हम यहाँ पे हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि हम किस तरीके से H naught and H one को डिराइव करते हैं। से फॉर एग्जांपल जो हमारा एच नॉट है, पहले तो हमने वो लिखना है, तो हमेशा आपने लिखना है कि आपका एच नॉट क्या है, एच एम क्या है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, ये हमारा हो गया जनाब एच नॉट यानी कि नल हाइपोथेसिस, ठीक हो गया, ये हमारा नल हाइपोथेसिस हो गया। मैं यहाँ पे इसके इर्द गिर्द ऐसे लाइनें लगा देता हूँ। सो मेरा मेन चीज़ ये है कि there is no significant association between gender यानी कि सेक्स एंड सर्वाइवल यानी कि सर्वाइव्ड। तो ये हमारा हो गया एच नॉट। तो सबसे पहले आपने एच नॉट अपना बना लिया। एच नॉट के बाद इसका जो उल्ट होगा वो होगा एच वन यानी कि अल्टरनेट हाइपोथेसिस। तो मैं इसी को भी कॉपी करता हूँ यहाँ पे, आपका टाइम बचा रहा हूँ ताकि ज़्यादा टाइम आपको ना लगे चीज़ों में और चीज़ें इजीली क्लियर हो जाएं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस और इसको भी मैं बैक टिक्स के अंदर रख लेता हूँ ताकि ये कलरफुल लगे। और ये जनाब आपके पास दो किस्म के हाइपोथेसिस आ गए। Null hypothesis is there is no significant association between sex and survived column, और यहाँ पे हम कहते हैं कि सेक्स एंड सर्वाइव्ड कॉलम में सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, ठीक है, जो दोनों बन गए। अब हमारा मेन काम क्या है, हमने रन करना है टेस्ट और टेस्ट की बेस पे देखना है कि क्या सच में हमारे पास नल हाइपोथेसिस और दूसरा हाइपोथेसिस काम करता है कि नहीं। सो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं आ कॉन्टीजेंसी टेबल। कॉन्टीजेंसी टेबल क्या होता है मैं भी आपको दिखाता हूँ।
Contingency table. Contingency table हमने बनाना है, अ, सेक्स का और दूसरा हमने बनाना है सर्वाइव्ड का। तो मैं इसको नाम देता हूँ contingency table is equal to, इसको हम लिखेंगे P D dot cross tab. इसको क्रॉस टैब यानी कि क्रॉस टेबल हम बनाएंगे बेस्ड ऑन द फ्रीक्वेंसीज। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा डी एफ के अंदर जो हमारे पास सेक्स का कॉलम है उसका हमने बनाना है कॉन्टीजेंसी टेबल, और दूसरा डी एफ के अंदर जो हमारे पास सर्वाइव्ड का कॉलम है उसका हमने कॉन्टीजेंसी टेबल बनाना है। तो अगर मैं कॉन्टीजेंसी टेबल को यहाँ पे दिखाऊं तो ये कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है। ये होता है कॉन्टीजेंसी टेबल। कॉन्टीजेंसी टेबल असल में है क्या, ये एक क्रॉस टेबल है। ये हमें बताता है कि यहाँ पे सर्वाइव्ड की वैल्यू है आपके पास और ये आपका सेक्स है। सो सर्वाइव्ड जहाँ पे ज़ीरो है वहाँ पे फीमेल कितनी है, और अगर ज़ीरो है सर्वाइव्ड तो मेल कितने हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास वन आ जाता है सर्वाइव्ड, अगर कोई बच गया है तो फीमेल कितनी है और अगर कोई नहीं बच रहा तो मेल कितने हैं। तो यहीं से आपको अंदाज़ा हो रहा है कि अच्छा खासा फ़र्क है मेल और फीमेल के अंदर, ठीक है। तो ये हमारे पास फ्रीक्वेंसी टेबल है। फ्रीक्वेंसी टेबल क्या होता है कि इक्यासी फीमेल मर गई, दो सौ तैंतीस बच गई, मेल यहाँ पे इतने बच गए, अ, मर गए और इतने बच गए। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेल और फीमेल दोनों में फ़र्क है, सही है। लेकिन स्टैटिस्टिकल एनालिसिस हमें किस तरीके से ये बताता है उसकी तरफ हम चलते हैं। तो हम करते हैं यहाँ पे chi square test को apply. So perform chi square test, square test. Chi square test क्या होता है, आप बेसिकली तीन चीज़ों पे ये टेस्ट जो है वो मुहित होता है। मैं आपको इसका कोड दिखाता हूँ अभी, जस्ट अ मिनट। आप काई स्क्वायर को लिखते हैं और फिर आपके पास पी की वैल्यू आती है, फिर डिग्री ऑफ फ्रीडम आती है, फिर एक्सपेक्टेड वैल्यूज आती हैं। सो अगर मैं ये ना लिखूं सारा कुछ तो क्या होगा, हमने यहाँ पे स्टैट्स को इंपोर्ट किया साइपाई से। ये देखें, ये वाली लाइब्रेरी हमने इंपोर्ट की थी। मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ बड़े एहतमाम के साथ, और यहाँ पे हमने stats dot chi square contingency ये हमने लगाया, इसको chi square test कहते हैं, और ये हमने कॉन्टीजेंसी टेबल पे लगा दिया। मैं दोबारा से दिखाता हूँ, stats dot chi square contingency, क्योंकि कॉन्टीजेंसी टेबल पे लगा रहे हैं और हम कॉन्टीजेंसी टेबल पे लगा रहे हैं, लाइक दिस। सो हमारे पास जो रिजल्ट आ रहा है वो इतना बड़ा सा रिजल्ट आ रहा है, अगर आप गौर करें कितनी ज़्यादा वैल्यूज़ आ रही हैं। स्टैटिस्टिक की वैल्यू है, पी वैल्यू है हमारे पास, डिग्री ऑफ फ्रीडम है, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है, एंड सो ऑन, ठीक है। ये हमारे पास चीज़ें आ रही हैं। तो हम क्या करते हैं, इस वजह से यहाँ पे इन चीज़ों के बराबर रख के ना इसको फिर हम बारी बारी उन्हें प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। प्रिंट द रिजल्ट, वो करने के बाद हम प्रिंट काई स्क्वायर statistics ऐसे कर लेंगे, पी वैल्यू ऐसे कर लेंगे, डिग्री ऑफ फ्रीडम ऐसे कर लेंगे, और हर किसी को एक ऑब्जेक्ट के अंदर रख के हम उनको लिख लेते हैं। सो ये हमारे पास रिजल्ट एक अच्छी सूरत में ये इस तरीके से आ जाएंगे। और यहाँ पे इन रिजल्ट्स को अगर देखा जाए तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एफ स्ट्रिंग यूज़ कर लेते हैं। एफ स्ट्रिंग यूज़ करने के बाद यहाँ पे इसको मैं फॉरवर्ड स्लैश एन करके एक्सपेक्टेड को मैं नीचे ले आता हूँ ताकि मेरे पास जगह बच जाए। Not, not like this, uh, let me see. So ये हमारे पास ओके, सो ये आप देखें जी, तो हमारे पास काई स्क्वायर्ड की ये वाली वैल्यू आ गई जो टेस्ट हमने लगाया उसकी वैल्यू, ये हमारे पास पी की वैल्यू है, ठीक है। और अगर आप गौर करें ये पी की वैल्यू हमें क्या बता रही है कि हमारे पास जो एच नॉट है उसको क्या करना है, उसको हमने रिजेक्ट कर देना है, ठीक है, सिंपल। ये पी की वैल्यू हमारे पास कम आ गई है। अब ई की पावर 58 का मतलब क्या है मैं आपको ये बता दूं। इसका मतलब ये है कि 1.19 ये जो वैल्यू है हमारे पास पी वैल्यू, अगर मैं इसको यहाँ पे लिखूं तो इसका मतलब ये है मल्टीप्लाइड बाय 10 की पावर 58, इसका ये मतलब है, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि जब ये माइनस है ना तो ये यहाँ पे माइनस फिफ्टी एट है, यानी कि पॉइंट से कितना पीछे है, point zero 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 लगा के हमने अट्ठावन दफ़ा ज़ीरो लगाना है, फिर 19 आना है, which is far less than point zero five, ठीक है, क्योंकि कॉन्फिडेंस इंटरवल अगर हमारा पॉइंट ज़ीरो फाइव है तो उसकी बेस पे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं और इस पी वैल्यू के बेस पे हम कहेंगे कि हमारा जो एच नॉट है उसे हम रिजेक्ट करते हैं और अल्टरनेट हाइपोथेसिस हमें स्टेट करता है कि there is a significant association between gender, यानी कि सेक्स एंड सर्वाइव्ड कॉलम में अच्छा खासा फ़र्क है। This implies that the difference in survival rate are not just due to the chance but are influenced by passenger gender. अब आप मुझे बताएं कि जब टाइटैनिक डूब रहा था, ऑब्वियसली वो पहले वो ऐलान नहीं करते कि लड़कियों को पहले ले आएँ, औरतों को, बच्चों को पहले बचाएं, मर्दों को बाद में बचाएं। तो ऑब्वियसली जेंडर का इम्पैक्ट है। तो हमारा एनालिसिस यही बताता है कि जेंडर ने इम्पैक्ट किया है सर्वाइवल रेट को, ठीक है। सो ये एनालिसिस chi square test की बेस पे हमें यही रिजल्ट देता है। डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है? डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला डिफरेंट है और ये काई स्क्वायर के अंदर आप देख सकते हैं कि आपके पास जितनी भी फ्रीक्वेंसी होती है उनकी बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है। But on the other side मैं यहाँ पे सिंपल एक एनालिसिस लिख देता हूँ इसी टेस्ट का कि as the p value in this test is this, we reject the null hypothesis which is far less than 0.05, we reject the null hypothesis. Simple, ठीक है, रिजेक्ट कर दिया नल हाइपोथेसिस को तो हम कह सकते हैं कि इन दोनों का फर्क है। That's how you employ a chi square test. Simple, very simple. मैं इसकी डिटेल में और नहीं जाऊंगा, इतना ही आपको बताऊंगा कि इतना आसान है chi square test को लगाना, and that's how you do it.